अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं एकदम ठीक हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी एकदम ठीक होंगे। तो मुझे आ, मैं तो दो दिन वैसे वाईटी पे नहीं थी, लेकिन मैं सारा कुछ आ, क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है वो सब तो आ, मतलब खबर रखना बनता है ना, तो खबर भी सारी कुछ रख रहे थे और बहुत जने ये कह रहे थे कि शबनम का और <laughs> बिया सिस्टर है रहमानी, जो भी हमारी टीम है, इन लोगों का पता नहीं क्या हो गया है, शबनम कहाँ चली गई है। तो ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है, आ, सारा कुछ हमारी बातें हो रही थी। हाँ, बस मैं वाईटी पे नहीं आ पा रही थी क्योंकि मैं बिज़ी थी। आ, बताई थी ना कि मेरे घर में फंक्शन था तो मैं उसमें बिज़ी थी, बाकी ऐसा कुछ नहीं हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह। मुझे हम लोग मिल के बातें कर लेते थे पर्सनल में, लेकिन वाईटी पे नहीं आ पा रही थी। तो जो लोग खुश हो रहे थे ना कि इनका कुछ हुआ है, तो बस ख्याली पुलाव बनाते रहो और क्या कहते हैं उसे, हाँ, गलत फहमी के गुब्बारे उड़ाते रहो। तो आप लोगों को तो पता ही है कि मरियम सऊदी से निकल गई है और पाकिस्तान आ गई है और कह रही है कि हम लोग अपनी मर्ज़ी से आए हैं, हम लोगों को कोई डिपोर्ट नहीं किया गया है, हम लोग ये नहीं, हम लोग वो नहीं। तो भाई अब क्या ही कहूँ, क्या ही कहूँ, मुझे तो ना इतनी मतलब इनके ऊपर क्या कहूँ, दया भी आ रही है इनके ऊपर, जैसे तरस आना वो भी आ रहा है, और दूसरा खुशी भी हो रही है कि देखो अल्लाह का इंसाफ। मैं हमेशा कहती हूँ ना कि ऊपर वाले के घर देर है और अंधेर नहीं, तो बस वही सब हो रहा है। बाकी अपना दिल बहलाने के लिए लोग जो भी सोचे जो भी बोले वो तो फिर चलता है, बाकी सच्चाई तो जो है वो सभी के सामने है। और अल्लाह के घर देर है अंधेर नहीं, ये भी आप लोगों ने देख लिया। शर्म नाम की चीज़ नहीं है इनके अंदर बिल्कुल भी। जब वो बंदी हरम शरीफ जाके वहाँ पे कसम खाई थी तो सभी ने सभी ने उस बात के ऊपर उंगली उठाया था। याद है ना आप लोगों को, सलमा जाके हरम शरीफ में कसम खाई थी, जबकि ऐसी कोई डील नहीं हुई थी, ऐसी कोई बात नहीं हुई थी कि सलमा जाएंगी उधर और कसम खाएंगी। उसने तो बस अपने मन से ही कसम खाई थी और इन लोगों ने उसके ऊपर भी डाउट किया, उसके ऊपर सवाल उठाए, अल्लाह के घर के ऊपर सवाल उठाए, उसकी नीयत के ऊपर सवाल उठाए, जबकि इन लोगों को ये चाहिए था कि इसने कसम खाई है ना।
चाहे वो वहाँ पे रह के खाई है या एडिट करके खाई है, लेकिन उसने कसम खाई है तो फिर वो अल्लाह के और उसके बीच का मामला है। लेकिन नहीं, इन लोगों ने बहुत शोर किया कि उसने अल्लाह के घर कसम नहीं खाई है, उसने सिर्फ ऐसे ही घर में बैठ के ग्रीन कपड़े के पीछे कसम खा ली और एडिट कर दी, ये कर दिया, वो कर दिया। उसने यही कहा कि मैंने क्या किया है, नहीं किया है, वो अल्लाह जानता है और मैं जानती हूँ, और इसका सिला क्या होगा क्या नहीं होगा वो अल्लाह ज़रूर बताएगा। और आज देखो, आज देखो कि ये टाइम आ गया है कि जो जो लोगों ने गंदगी का साथ दिया था, जो जो लोगों ने झूठ का साथ दिया था, जो जो लोगों ने सच के ऊपर उंगली उठाई थी, जो जो लोगों ने सच्चाई को झूठ और झूठ को सच साबित करने के लिए अपना ईमान, अपना सब कुछ बेच दिया था ना, आज वो लोगों को सज़ा मिल गई है। और सज़ा भी क्या मिली है कि चलो मान लेते हैं कि इनके चैनल तो वहाँ भी चल जाएंगे, यहाँ भी, लेकिन अल्लाह के लिए, अल्लाह की राह में इतनी बड़ी आप लोगों को सज़ा मिली है कि आप लोगों को डूब के मर जाना चाहिए। ठीक है, वो बंदी सच्ची थी, वो बंदी सही थी, वो बंदी अच्छी थी, उसकी नीयत साफ थी, उसने पाकिस्तान जाने की पूरी तैयारी करी थी सलमा ने, और अल्लाह ने उसे रुका लिया। अल्लाह ने उसके सामने सारी सच्चाई ला के रख दी और उसे अपने घर से कहीं जाने नहीं दिया। अल्लाह ने अपनी सरजमीन से उसे बाहर निकलने नहीं दिया। अगर अल्लाह पाक के सामने अगर वो झूठ बोलती, उसकी नीयत सही नहीं होती, तो वो तो तैयारी कर चुकी थी, उसे तो ज़बरदस्ती ना बुलाया जा रहा था, ना उसे डिपोर्ट किया जा रहा था और ना ऐसा कुछ हो रहा था। मगर अल्लाह ताला ने उसे रुका लिया, उसके सामने सारी सच्चाई आ गई और उसने अपना जाना कैंसिल कर दी, जो कि अल्लाह की मर्ज़ी से हुआ। अल्लाह नहीं चाहता था कि वो बंदी के अल्लाह के घर से निकल जाए, इसके लिए अल्लाह ताला ने सच्चाई इसके सामने लेकर आए। और इनकी हालत क्या हुई, ना ही तो इनका डिपोर्ट का कोई मसला था, ना ही तो ammi अब्बू को पाकिस्तान जाने का कोई शौक़ था। ammi अब्बू शुरू से अभी तलक के बोलते थे कि हमें पाकिस्तान नहीं जाना है, हमें यहाँ से कहीं नहीं जाना है, हमें यहीं मरना है, हमें अल्लाह की सरजमीन पे दफनाया जाए। ये था इनका ख्वाब, ये था इनका सपना। लेकिन अल्लाह ताला ने इनको कैसी सज़ा दी है, ये देखो कि एक तो आ, मतलब ये करके इमोशनल ब्लैकमेल करके उसे यहाँ से बुलाया गया अल्लाह के घर से, और अल्लाह पाक ने ये सारा कुछ जो खेल हुआ, अल्लाह पाक ने ये खेल के ज़रिए इनको अपने सरजमीन से अलग कर दिया, फेंक दिया इनको निकाल के कि आप लोग गंदे हो, आप लोग गंदगी का साथ दे रहे हो, आप लोग झूठे हो, आप लोग झूठी कसम खाते हो और इनकी नीयतें ख़राब है, इसके लिए अल्लाह पाक ने इनको वहाँ से निकाल के गंदगी में फेंक दिया, इनकी अम्मी अब्बू को। और दूसरी तरफ वो मरियल फसादन, उसको देखो कि इतने साल से रह रही थी और जब इसने अल्लाह की राह में जो भी बातें हुई उसके ऊपर इसने उंगली उठाई, इसको सारा कुछ मालूम होने के बावजूद इसने गलत को साथ दिया, कस्में खाई, रोज़े रसूल की कस्में खाई, औलादों की कस्में खाई। आज उसको ये फल मिला है कि अल्लाह ने उसे अपनी सरजमीन से निकाल के बाहर फेंका है। हुआ, कौन किया, कब किया, क्या हुआ, वो तो सारों को पता है ना, क्योंकि सारी बातें वाईटी पे है। किसने करवाया, कौन, अल्लाह ने किसको जरिया बनाया, और उसने खुद अपने मुंह से इतनी जाहिलियत जो बकी वहाँ पे बैठ के, और लोगों ने फिर वो सब चीज़ों को जमा करके जहाँ पे भेजना था भेजा गया। और वहाँ से फिर जाहिर सी बात है पाकिस्तान में ये सब गंदगी चलती है, लेकिन सऊदी में नहीं चलती। अल्लाह के घर के पास जो रहता है, जो अल्लाह की सरजमीन पे रहता है, वहाँ पे ये सब नहीं चलता। गाली गलोच और रिएक्शन देना, झूठ को प्रमोट करना, गंदगी बकना, अपने हस्बैंड को कुत्ता बना के रखना, ये सब वहाँ पे नहीं चलता। तो जब सारी चीज़ें वहाँ पे भेजी गई तो फिर इनको मियाँ बीवी को वहाँ से धक्के मार के पहले तो उसके हस्बैंड की जॉब छीन ली गई कि जो तुम लोगों के घर में चल रही है जाहिलियत, जलालत और गंदगी, तो तुम्हारे को यहाँ पे जॉब पे नहीं रख सकते। उसको जॉब पे से निकाला गया और दोनों मियाँ बीवी को इनके बच्चे समेत डिपोर्ट कर दिया गया। ये लोग खोदे थे ना, खड्डा खोदे थे, मैंने आप लोगों को बताया ना, जब खड्डा किसी के लिए खोदो ना तो उसमें हम खुद गिर जाते हैं। आप लोगों को याद होगा किस तरह से लोग धमकी दे रहे थे कि हम असगर को डिपोर्ट करवाएंगे, हम बच्चों को डिपोर्ट करवाएंगे, सलमा को डिपोर्ट करवाएंगे। हाय हाय, तुम्हारे खड्डों में तुम खुद गिर गए। बड़ा ही अच्छा लगा ये देख के, बड़ा ही अच्छा लगा। क्यों? क्योंकि ना तुम लोग किसी के लिए अगर फ्रॉड करके, झूठ बोल के, ड्रामे करके और गंदगी को प्रमोट करके किसी के लिए खड्डा खोदोगे तो जाहिर सी बात है तुम खुद गिरोगे उसके अंदर, और तुम लोग गिरे। तो फिर इन लोगों को डिपोर्ट करा के और इन लोगों को पाकिस्तान फेंक दिया गया है कि जो भी गंदगी है जाके पाकिस्तान में करो। तो मुझे मरियल फसाद से ये पूछना है कि तुमने जो गंदगी का साथ दिया, झूठ को प्रमोट किया, जीना को प्रमोट किया, और तुमने बहन बहन बन के जो डॉलरें छापी और जो गंदगी को तुमने अपने सर पे टोकरा जो गंदगी का ले लेके घूमी, उसका सिला क्या मिला तुमको? क्या सिला मिला मुझे ये ज़रूर बताना। ये सिला मिला कि तुम्हारी बेइज्जती हुई, तुम्हें निकाल दिया गया वहाँ से। अच्छा लगा तुमको ये सब देख के? अच्छा लगा तुम्हारे बच्चों का फ्यूचर क्या होगा, तुम्हारा हस्बैंड कहाँ पे पड़ा होगा, कौन सी जॉब करेगा, या तुम्हारा हस्बैंड भी सितारा के गोंचू की तरह अब तुम्हारे ही टुकड़ों पे पलेगा। वैसे तो है वो भी गोंचू ही ना, तभी तो तुम्हें ये सब गंदगी करने दिया, इतनी गंदगी करने दिया कि इतनी अच्छी जगह से तुम लोगों को पाकिस्तान जैसी जगह पे, मतलब जहाँ पे पिटारा है वहाँ पे फेंक दिया गया। तुम्हारे हस्बैंड को उसके अंदर इतना नहीं है, इतना उसके अंदर शर्म नाम की चीज़ नहीं है कि वो तुम्हारी ये गंदगी बंद करवाए और सही रास्ते पे आ जाए, तुम लोग अल्लाह से माफ़ी मांग ले। नहीं है ना तुम्हारे हस्बैंड के अंदर भी, वो भी दूसरा गोचू है, वहाँ से लात मार के निकाला गया, फिर भी तुम लोग यहाँ पे आके वही गंदगी को प्रमोट करने में, वही पिटारा को, वही जी जानी औरत को तुम लोग साथ देने में और गंदगी फैलाने में लगे हुए हो। तो लगे रहो, कब तक लगे रहोगे? एक ना एक दिन तो पिटारा का किस्सा ख़त्म हो ही जाएगा। फिर तुम लोग क्या करोगे? जॉब भी चले गई, घर चला गया, बच्चों की एजुकेशन। अब यहाँ पे तुमको पता चलेगा कि पिटारा और तुम्हारी ज़िंदगी जब सेम टू सेम रहेंगी। बड़ा तुम पीठ पीछे नाम रखती थी ना उसके बच्चों के सर में जूं है और लोग फटेले कपड़े पहनते हैं और किसी के भी नीचे लेट जाते हैं, याद है मरियल, ये सब तुमने कहा था। तो अब सेम टू सेम पिटारा की तरह ज़िंदगी तुम भी जियोगी, है ना। और जो तुमने सलमा के ऊपर नाम रखा था, सलमा तो झूठी है, सलमा तो ये है, मियाँ बीवी मिलके गेम खेल रहे हैं, ये सब कहा था ना, बहुत सारी बातें कही थी। वो सारी चीज़ें है ना तुम लोगों के ऊपर लागू हुई और तुम लोगों को ऊपर वाले ने सज़ा भी दे दिया। आज वो दोनों को देखो, मियाँ बीवी को, उन लोग अभी भी अल्लाह की सर ज़मीन पे है और तुम लोग कहाँ हो वो देखो। खैर जो आईटी पे लोग हैं, जो बैक पे है, वो लोगों ने मिल के जो काम किया है, मेहनत किया है, वो तो है ही है। लेकिन जब कौसर का बच्चे का इंतकाल हुआ था तब इन लोगों ने कहा था ना कि मर्जी के बिना पत्ता भी नहीं हिलता, तो जाहिर सी बात है जो तुम लोगों की बेइज्जती हुई है, जो तुम लोगों को निकाल के फेंका गया है, वो भी अल्लाह की मर्जी से हुआ है, ना कि कोई इंसान की इतनी हिम्मत है, जुर्रत है कि वो किसी को कहीं पे कर सके। हाँ, अल्लाह जरिया बनाता है और करवाता खुद है। तो मरियल तुझे क्या सिला मिला गंदगी में हाथ डाल के, गंदगी को चारों तरफ फैलाने का क्या सिला मिला? और अब हम देखेंगे ना कि कितना सपोर्ट करती है तुमको पिटारा, पिटारा तुमको कितना सपोर्ट करती है, कितना प्रमोट करती है, अपने घर में बिठा के रखती है या घोंचू से निकाह करवा के तुम्हें अपनी सौतन बना के रखती है। अब आगे देखने वाली बात यही होगी कि जिसके लिए तुम लोगों ने खड्डा खोदे थे वो बंदी तो आज भी अल्लाह के घर पे और वो खड्डे में गिर गए तुम लोग खुद, है ना। और रही बात जिसके लिए तुम लोग खड्डे में गिरे हो, अब वो बंदी तुम्हारे लिए क्या करती है ये भी देखने वाली बात होगी। तो आप लोगों को मैं ये भी बता दूं कि ये जो इतना बोल रही है ना, हम लोग अपनी मर्जी से आए, मर्जी से आए, तो आप लोगों ने अगर इसके पहले के वीडियो देखे होंगे या आप लोगों ने इसके जो व्लॉग के वीडियो है वो देखे होंगे, तो इसको तो पाकिस्तान बिल्कुल भी जाना ऐसा कुछ इसका मूड नहीं था, ना इसको पसंद है। ये तो वहाँ पे जो सऊदी में रह भी रही थी तो सारा कुछ जैसे दवाई से लेके घर वगैरह सब कुछ कंपनी की तरफ से था, इनको सिर्फ सब्जी खरीद के खाना होता था बस, और कुछ भी नहीं था इनका खर्चा। यहाँ तक के घूमने जाना, पेट्रोल, उमरा, ये सब का खर्चा ना कंपनी खुद उठाती थी। तो इतना सारा सब छोड़ के आना कोई भी नहीं चाहेगा, जाहिर सी बात है ना, कोई चाहेगा कि हमारी जो कंपनी का भी सैलरी आ रही है, यूट्यूब की आ रही है, सारा कुछ सेफ हो रहा है, क्योंकि हम जी रहे हैं कंपनी के लिए, एहसान कर रहे हैं, खा रहे पी रहे घूम रहे फिर रहे उम्रा कर रहे, हर एक चीज़ का मतलब ऐशो आराम सारा कुछ कंपनी की तरफ से हो रहा था। तो कोई भी बंदा वहाँ से निकल के क्यों आएगा पाकिस्तान? तो ये झूठ बोल रही है कि हम लोग खुद से आए। आप लोग यही सब बातों को ध्यान में रखो और अपने ऊपर रख के सोचो कि कोई बंदा इतना ऐशो आराम और सारा कुछ छोड़ के आएगा क्या? नहीं आएगा, जाहिर सी बात है, कोई नहीं आएगा। तो ये झूठ बोल रही है और ये छुपा रही है कि इनको डिपोर्ट कर दिया गया है। इन लोग डिपोर्ट करवाना चाहते थे सच को, और झूठ खुद डिपोर्ट हो गया, इनको लात मार के निकाल दिया गया और ये साबित हो गया कि ऊपर वाले के घर देर है अंधेर नहीं। तो ये वीडियो मैं यहीं पे एंड करती हूँ और आगे जो भी अपडेट रहेंगी इंशाल्लाह हम ज़रूर शेयर करेंगे। और वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना, वीडियो पसंद आएंगी तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अल्लाह हाफिज़।